स्वागत करते हैं आप सबका NCERT CAMP में। मैं अमित आज periodic classification of MCQ का सेकंड पार्ट लेकर आए हैं। इसके पहले पार्ट वन करा था MCQ का, नहीं देखे, बहुत बड़े बड़े क्वेश्चंस कवर करे थे, 25 क्वेश्चंस देखे थे इन टोटल। अगर नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दे रहा हूं मैं, देख कर आऊँ वहां से, ठीक है ना, बाद में यहाँ पर अटेंड करना। चलो बहरहाल स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सोशल मीडिया के लिंक भी दे रहा हूं मैं, और कुछ डाउट कुछ क्वेरीज पूछने हो तो आपको खुला आजादी, आप हमसे आकर पूछ सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो। चलो 26 क्वेश्चन क्या है, which of this belongs to the same period. मैंने आपको बताया पीरियड कैसे चेक करते हो, ग्रुप तो निकाल लोगे, ग्रुप में आपको क्या करना पड़ता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स देखने पड़ते हैं। अगर आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक दिख रहा है तो फर्स्ट वाले ग्रुप से, अगर दो दिख रहा है वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो सेकंड वाले ग्रुप से, उससे ज्यादा अगर दिख रहा हो थ्री फोर फाइव सिक्स आपको टेन ऐड करने पड़ते हैं। जैसे अगर इससे वैलेंस इलेक्ट्रॉन फोर हो तो टेन ऐड कर दो हो जाएगा फोर्टीन, मतलब वो एलिमेंट आपका फोर्टीन वाले ग्रुप से आ रहा होता है। यहाँ पर आपको पीरियड देखने हैं, उसके लिए आपको नंबर ऑफ शेल देखने पड़ेंगे। अगर बात करें फर्स्ट वाले एलिमेंट की, उसकी एटॉमिक नंबर टू है, मतलब ये न्यूक्लियस होगा, उसके बाद पहला शेल उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर बात करें एलिमेंट बी की एटॉमिक नंबर टेन, ये ये न्यूक्लियस होगा, ये पहला शेल उसमें दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे वाले शेल में आपके आठ इलेक्ट्रॉन्स होंगे इस तरीके से। एलिमेंट सी की एटॉमिक नंबर फाइव है, ये न्यूक्लियस होगा, इसके बाद पहला शेल उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे और दूसरे वाले शेल में तीन इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो बी और सी का आपको दिख रहा हो दो दो शेल उसमें है, मतलब दोनों आपके सेम पीरियड से आ रहे हैं, पीरियड नंबर टू, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। और आप चेक भी कर सकते हो, देखो एलिमेंट बी एटॉमिक नंबर टेन वो आपका नियॉन है, क्योंकि नियॉन की एटॉमिक नंबर टेन होती है। और अगर बात करें एलिमेंट सी जिसकी एटॉमिक नंबर फाइव दिख रही है वो आपका बोरोन है, तो आप चेक कर लो यहाँ से बोरोन और आपके नियॉन सेकंड वाले पीरियड से आ रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पर देखो आपको दिख रहा है, ये देखो बोरोन यहाँ पर ये रही और यहाँ पर आपको नियॉन दिख रहा है, देखो दोनों सेकंड वाले पीरियड से आ रहे हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते अगला देखते हैं। Group sixteen in modern periodic table is also named as, तो जो ग्रुप सिक्सटीन के एलिमेंट्स होते हैं उनको और किस नाम से जाना जाता है, पहले देख लेते हैं ग्रुप सिक्सटीन है कहाँ हमारे पे। ये देख लो, ये यहाँ पे ग्रुप सिक्सटीन दिख रहे हैं यहाँ पर, और ये एलिमेंट्स है इसके अंदर, ऑक्सीजन दिख रहा है, ऑक्सीजन, सल्फर, टेलुरियम, पोलोनियम, ये सब दिख रहे हैं। यहाँ पे ग्रुप सिक्सटीन एलिमेंट्स है, इनको हम लोग ऑक्सीजन फैमिली भी बोलते हैं, एज बिकॉज ऑक्सीजन सबसे टॉप में है तो उसके नाम पे पड़ता है किसी भी ग्रुप का नाम, तो ऑक्सीजन फैमिली बोलते हैं इसको। तो आपने देख लिया यहाँ पर कौन कौन से ग्रुप सिक्सटीन के एलिमेंट्स है। अब इनको एक और नाम से जाना जाता है जिसको बोलते हैं चैल्कोजेंस। चैल्कोजेंस क्यों, इसके पीछे भी रीजन है, मैं बता रहा हूं। चैल्कोजेंस अगर मैं स्प्लिट करूं, ये एक्चुअली ग्रीक वर्ड से आया है चैल्कोजेंस, उसको अगर मैं स्प्लिट करना चाहूं तो चैल्को और जेन, तो चैल्को इसका मतलब होता है, चैल्को का मतलब होता है आपका ओर, और जेन की बात करूं जेंस, इसका मतलब होता है फॉर्मेशन। तो ओर की फॉर्मेशन आप क्या देखोगे, ग्रुप सिक्सटीन के एलिमेंट्स जो है आपके ऑक्सीजन हो गए, सल्फर हो गए आपके, फिर टेलुरियम पोलोनियम हो गए, उन सारे की जो ऑक्साइड और सल्फाइड ओर होगी वो सेम टाइप की होगी। हाँ सही बोला मैंने, ऑक्साइड और सल्फाइड ओर उन एलिमेंट्स के ग्रुप सिक्सटीन वाले की सेम टाइप की होगी, उसीलिए उनको बोला जाता है चैल्कोजेंस। सेम टाइप का ओर फॉर्मेशन करने वाले एलिमेंट सेम ग्रुप के अंदर चैल्कोजेंस। देखो अल्कली मेटल्स जो आप देख रहे हो ना सबसे ऊपर, वो फर्स्ट वाले ग्रुप के एलिमेंट्स को बोलते हैं। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम वगैरह जो होते हैं ना, उसको अल्कली मेटल्स बोलते हैं। जो आपको दिख रहा है अल्कलाइन अर्थ मेटल, वो आपके सेकंड वाले ग्रुप के एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है ना। जो सेकंड ग्रुप में आपको मिलता है वो आपके अल्कलाइन अर्थ मेटल होते हैं। जैसे आपके कैल्शियम हो गए, फिर आपके और भी एलिमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे सेकंड वाले ग्रुप में, वो आपके अल्कलाइन अर्थ मेटल होंगे। फिर आपके हेलोजेंस इसको बोलते हैं ग्रुप सेवनटीन वाले एलिमेंट्स को, जो आपके, अ, बेसिकली फ्लोर, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये सब जो होते हैं आपके, उनके हेलोजेंस बोलते हैं। तो इसको टिक करते हैं और चैल्कोजेंस को आगे बढ़ते चलते हैं। Let's see the next question now. Which, uh, which one of the following statement is not correct? तो जब लेफ्ट से राइट जा रहे हो तो आपको कौन-कौन से इसमें स्टेटमेंट सही नहीं दिख रहे हैं वो बताने हैं, जो सही नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लो पहला स्टेटमेंट क्या है कि ऑक्साइड बिकम्स मोर एसिडिक। पहले मैं कंफर्म कर दूं आपको एक बात, आ, लेफ्ट से राइट जब जा रहे हो तो मेटल से नॉन मेटल के पास अप्रोच कर रहे हो। जो लेफ्ट, लेफ्ट में आपके होते हैं ग्रुप वन और टू वाले वो सब मेटल्स होते हैं, बीच वाले आपके that is from, uh, group number two to thirteen, sorry group number, group number two से लेकर ट्वेल्व तक जो होते हैं बीच वाले आपके थ्री से लेकर ट्वेल्व तक वो आपके ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, और आपके थर्टीन से लेकर एटीन वाले होते हैं आपके नॉन मेटल्स। तो लेफ्ट से राइट जाओगे तो मेटल से नॉन मेटल के पास पहुंचोगे आप। मेटल्स की कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है? They are basic in nature. The oxides of metal are basic in nature and the oxides of non-metal are acidic in nature. इसका मतलब ये तो कंफर्म दिख रहा है, लेफ्ट से राइट जाओगे तो आपकी एसिडिक कैरेक्टर बिल्कुल बढ़ेगी, है ना। The oxide becomes more acidic, ये तो सही है। ऑप्शन बी देखो, the elements become non metallic, ये भी सही है, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रही होती है, आप नॉन मेटल के पास पहुंच रहे होते हो, ये भी सही दिख रही है आपको। There is an increase in the number of valence electrons, बिल्कुल, ऑल्दो आपके नंबर ऑफ शेल सेम होते हैं, सेम ग्रुप के अंदर शेल, शेल नंबर सेम होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन नंबर तो बढ़ रही होती है ना। जैसे जैसे एक एक इलेक्ट्रॉन, जैसे जैसे आप एक एक एलिमेंट जंप करोगे, आपके एक एक इलेक्ट्रॉन शेल में ऐड होते जाएंगे, तो आपके, आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे होते हैं बिल्कुल। The atom lose their electrons more easily, ये गलत है। नॉन मेटल्स उनकी साइज क्या होती है, छोटी होती है एज कंपेयर टू मेटल्स, उनके साइज एज बिकॉज छोटे, आपको पता है ना, लेफ्ट से राइट, राइट जाओगे your atomic radius will keep on decreasing. पहले एटॉमिक रेडियस सबसे बड़ा, फिर एटम और छोटा और छोटा और छोटा, तो एटम आपका घट रहा होता है एटॉमिक रेडियाई के फॉर्म में। अब जब एटम काफी छोटा हो गया साइज में, मतलब क्या, न्यूक्लियस और वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन, जो लास्ट वाले शेल में इलेक्ट्रॉन है वो काफी पास पास आ गए, इससे क्या उनके बीच में अट्रैक्शन बढ़ गया है ना। न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच में अट्रैक्शन बढ़ जाने से अब उस इलेक्ट्रॉन को निकालना बहुत मुश्किल होगा, तो निकालना बहुत ही मुश्किल, काफी ज्यादा एनर्जी लगेगी भैया निकालने के लिए उसको। और मेटल के केस में अलग है, मेटल तो बड़ा होता है काफी, उसके, उसके न्यूक्लियस और वैलेंस इलेक्ट्रॉन दूर दूर होते हैं, तो थोड़ी सी इलेक्ट्रॉन आप एनर्जी दोगे, एज बिकॉज अट्रैक्शन कम है तो फट से आपका इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा बाहर। तो मेटल के लिए इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है, लेकिन नॉन मेटल के लिए वो इलेक्ट्रॉन निकालना नहीं बल्कि इलेक्ट्रॉन गेन करना पसंद करता है। हेंस ऑप्शन डी करे आपको, अ, गलत दिख रहा है वो स्टेटमेंट, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. The elements A B and C, उनके आपके, अ, क्या दिए हुए हैं, एटॉमिक नंबर गिवन है। अब बताने कि कौन सा आपका आयनिक कंपाउंड बनाएगा। आयनिक कंपाउंड आपको पता है कब, कब बन रहा होता है, जब इलेक्ट्रॉन की ट्रांसफरिंग होती है दो एलिमेंट के बीच में, दो एटम के बीच में, तो आपका एक आयनिक कंपाउंड बनता है। कोवैलेंट कंपाउंड की बात करते हैं तो वो कब बन रहा होता है, जब इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही हो, लेकिन ऑल्दो यहाँ पर आयनिक की बात की जा रही है। तो चलो मैं यहाँ बता दूं आपको, एलिमेंट ए, उसमें आपके एटॉमिक नंबर 1 एक इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। चलो एलिमेंट बी की बात करें यहाँ पर, उसकी एटॉमिक नंबर 14, कॉन्फ़िगरेशन करो शेल के अंदर टू कॉमा एट कॉमा फोर, सही है ना, बिल्कुल। सेवनटीन वाले की बात करो, इसकी, आ, एटॉमिक नंबर 17 कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा एट कॉमा सेवन। अब देखो इसको ऑक्टेट अचीव करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, इसको ऑक्टेट अचीव करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। कौन देगा एक इलेक्ट्रॉन, ये तो नहीं देगा ना। अगर इसको लूज करने हो तो ये, या, ये तो चार शेयर करेगा ना, इसके वैलेंस में चार इलेक्ट्रॉन है, तो ये तो ना ना तो लूज करेगा ना गेन करेगा, ये तो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा किसी के साथ भी ऑक्टेट अचीव करने के लिए। लेकिन ये दे सकता है इसको, ये इसको इलेक्ट्रॉन दे सकता है। इसका मतलब क्या, इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफरिंग होगा, element A and element C, इनके बीच में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफरिंग होगा, है ना, इस तरीके से। देखो अगर, अगर यहाँ बना दूं मैं लुईस डॉट स्ट्रक्चर इस तरीके से, seven one two three four five six seven, इस तरीके से इनके बीच में ऐसा बॉन्ड बन जाएगा। आप देख रहे हो ना, ये देखो, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है आयनिक बॉन्ड बन रहा है बिटवीन ए एंड सी ना, हाँ बिटवीन ए एंड सी, तो ये सही है, इसको टिक करो, आगे बढ़ते चलो। कहाँ पे दिख रहा है, ऑप्शन बी, चलो बिल्कुल सही है। Let's see the next question now, ये वाला, हाँ, an element X from group 2 of the periodic table reacts with Y from group 17 to form a compound. Formula बतानी है इसकी, ठीक है, समझते हैं अच्छे से। तो पहले यहाँ मैं नोट डाउन कर दूं, एक्स की एटॉमिक नंबर कितनी गिवन है, 2, और वाई की एटॉमिक नंबर कितनी गिवन है, 17। थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन करो भैया, इसको आप शेयर्स में डिवाइड करो, टू कॉमा एट कॉमा सेवन, इसकी तो 2 दिख रही है, मतलब इसके न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियस के बाहर एक शेल और फर्स्ट शेल में आपके 2 इलेक्ट्रॉन होंगे, इसका न्यूक्लियस होगा, उसके बाद फर्स्ट वाला शेल होगा उसमें 2 इलेक्ट्रॉन, सेकंड वाले शेल में 8 इलेक्ट्रॉन और थर्ड वाले शेल में आपके 7 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। अब देखो इनको बनाना है, आ, साथ में कंबाइन करेंगे, एक कंपाउंड फॉर्म करेंगे, उसकी फॉर्मूला बतानी है। देखो फॉर्मूला देखने के लिए आपको वैलेंसी देखनी पड़ती है ना, ये तो आपको पता होगा। तो देखो आप एक्स की बात करें, इसकी वैलेंसी दिख रही है आपको 2, लेकिन अगर बात करें वाई की, इसके पास 7 इलेक्ट्रॉन है, वैलेंस, वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन, इसको ऑक्टेट अचीव करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, इसका मतलब इसकी वैलेंसी हो जाएगी 1 ना, बिल्कुल एक इलेक्ट्रॉन उसको चाहिए ताकि उसके 8 इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाए वैलेंस शेल में, तो इसकी वैलेंसी 1 हो जाएगी। तो वाई की वैलेंसी हो गई 1, एक्स की हो गई 2। अब इसको जब, अ, कंपाउंड जब बनेगा तो आपको पता है कि वैलेंसी की क्रॉस, क्रॉसिंग हो रही होती है, इसका वैलेंसी इसको दे दो, इसकी वैलेंसी इसको दे दो, तो अल्टीमेटली क्या देखने को मिलेगा आपको, यहां से मिल रहा है आपको एक्स वाई का स्क्वायर, ये दिख रहा है ना एक्स वाई का स्क्वायर, ये देखो ये बिल्कुल सही है। ऑल्दो यहाँ पे ऐसा होता है, ये स्क्वायर के फॉर्म में नहीं होता, यहाँ पे एक्स वाई टू नीचे होगा, ये स्क्वायर यहाँ गलती से आपको यहाँ पावर दिया गया है, इस पावर को हटा दो, ठीक है। ये है आपका एक्स टू वाई इस तरीके से, ये आपका है एक्स वाई, ये आपका है एक्स वाई टू इस तरीके से चीज, ठीक है ना। तो आपका फॉर्मूला क्या बन रहा है, एक्स वाई टू, तो आपका ऑप्शन ए जो करेक्ट दिख रहा है उसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो, सही है ना, समझ गए, आगे बढ़ते हैं।
अब metal M is in the first group of the periodic table, first वाले ग्रुप में आ रहा है। चलो और क्या है, what will be the formula of its oxide. आपको पता है ना हर एक ग्रुप का अपना स्पेसिफिक ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है। इस सेम ग्रुप के अंदर सेम एलिमेंट, सेम ग्रुप के अंदर सारे एलिमेंट सेम टाइप का ऑक्साइड बनाएंगे। आप चेक कर लो, यहां पर देख लो, आप देखोगे फर्स्ट अगर मैं यहां बना दूं आपको, देखो ये देख लो, फर्स्ट वाले ग्रुप में एलिमेंट क्या क्या होते हैं पहले बताओ। आपको देखने को मिलेगा हाइड्रोजन सबसे ऊपर, फिर आपको लिथियम दिखेगा, फिर आपको सोडियम दिखेगा, फिर पोटेशियम, इस तरीके से आपको एलिमेंट्स दिखेंगे, ठीक है ना। हाइड्रोजन की बात करें, इसके पास एक ही शेल होता है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसके एटॉमिक नंबर 1। लिथियम की बात करें, एटॉमिक नंबर 3, कॉन्फ़िगरेशन 2,1, बस 3 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। सोडियम की बात करें, एटॉमिक नंबर 11, कॉन्फ़िगरेशन 2,8,1। पोटेशियम की बात करें, एटॉमिक नंबर 19, कॉन्फ़िगरेशन 2,8,8,1, ठीक है। तो आप क्या देख रहे हो सारे के, आप देख रहे हो सारे में वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन 1 दिख रहा है ना, वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन कितने हैं 1। इसका मतलब जब ये रिएक्ट करेंगे ऑक्सीजन से टू फॉर्म द ऑक्साइड, तो देखो किसी को पकड़ लो, आप इसको ले लो, लिथियम को ले लो, तो आप देख रहे हो लिथियम, इसकी आपकी वैलेंसी 1 दिख रही है। जब ये रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन कितनी होती है एटॉमिक नंबर 8, ऑक्सीजन की एटॉमिक नंबर 8, इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा 2,6। इसका मतलब ऑक्सीजन को ऑक्टेट अचीव करने के लिए 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, बिल्कुल। इसके वैलेंस शेल में 6 इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, इसको ऑक्टेट अचीव करने के लिए 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए, बिकॉज ऑक्सीजन नॉन मेटल है और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करना पसंद करते हैं, ना कि लूज करना। तो ये 6 इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करेगा बल्कि 2 इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो इसकी वैलेंसी हो जाएगी 2, ऑक्सीजन की वैलेंसी हो गई 2। अब, अब जब ये फॉर्मूला बनाएगा तो वैलेंसी क्रॉसिंग करवाओ, पहले ही बताएं, तो जब क्रॉसिंग करवाओगे इसकी वैलेंसी इसको मिल जाएगी, इसकी वैलेंसी इसको मिल जाएगी, तो अल्टीमेटली क्या देखने को मिलेगा एल आई टू ओ। ये सब के लिए आप इसको चेक, चेक कर लो, सोडियम की इसकी क्या क्या हो जाएगी, सेम देखने को मिलेगा, यहां पर हो जाएगा एन ए टू ओ। पोटेशियम की बात करें, इसकी ऑक्साइड क्या हो जाएगी के टू ओ, दिख रहा है ना। इसका मतलब जो फॉर्मूला बन रहा है फर्स्ट ग्रुप के अंदर सारे में कॉमन क्या दिख रहा है आपको, इसका मतलब कोई एक एलिमेंट होगा, माने सारे का जो भी एलिमेंट है lithium sodium potassium M two O इस फॉर्म में है ना, तो एम टू ओ के फॉर्म में आपको दिख रहा है इसकी ऑक्साइड्स की फॉर्मूला फर्स्ट ग्रुप के अंदर। इसका मतलब कौन सा सही दिख रहा है आपको, ये देखो ऑप्शन ए एम टू ओ, ये वाला ऑप्शन बी सही है ना, इसको टिक करते हैं, देख लो सब सही है, हाँ इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. Name the neutral atom in the periodic table which has same number of electrons as K plus and Cl minus. तो दोनों आपके आयंस गिवन है, पोटेशियम आयन और क्लोरीन आयन। पोटेशियम की आपको पता है एटॉमिक नंबर कितनी होती है 19, इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज करा, पोटेशियम ने एक इलेक्ट्रॉन लूज करा तो बन गया के प्लस। इसका मतलब इसमें एटम कितनी आ गई, अब के प्लस में बात करें इसमें आपके एटॉमिक नंबर हो गई इसकी 18, मतलब इसमें 18 इलेक्ट्रॉन हो गए। अगर क्लोरीन की बात करें इसकी एटॉमिक नंबर होती है 17, Cl माइनस लिखा है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन गेन करा है उसने, तो हो गया अब क्लोरीन में 18 इलेक्ट्रॉन। तो ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसमें आपको 18 इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे, वो देखते हैं। आपको हीलियम, आर्गन, नियॉन, क्रिप्टॉन दिख रहे हैं, ये सारे के सारे कहां से आ रहे होते हैं? सारे एटीन ग्रुप से आ रहे हैं। ये सारे नोबल गैसेस है आपके, पता होना चाहिए आपको, सारे नोबल गैसेस है, एटीन ग्रुप से आ रहे हैं। अगर हीलियम की बात करें, इसकी होती है एटॉमिक नंबर टू, मतलब फर्स्ट वाले न्यूक्लियस के बाद जो फर्स्ट शेल होगा उसमें दो इलेक्ट्रॉन होंगे। हीलियम के बाद आता है आर्गन, हीलियम के बाद सॉरी हीलियम के बाद नियॉन आ रहा होता है आपका, आप देखोगे पीरियोडिक टेबल उसमें हीलियम के बाद नियॉन, तो नियॉन की होती है एटॉमिक नंबर टेन, इसका मतलब फर्स्ट ये आपका न्यूक्लियस होगा, उसके बाद पहला शेल दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे शेल में आपके आठ इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर बात करें आर्गन की, उसकी एटॉमिक नंबर कितनी होती है? एटीन, उसकी एटॉमिक नंबर होती है एटीन, बिल्कुल। तो पहले आपको हीलियम देखने को मिलेगा, यहाँ पर यहाँ बना दूं, एटीन वाले में पहले आपको हीलियम देखने को मिलेगा, फिर नियॉन होगा उसके नीचे, फिर आर्गन होगा, फिर क्रिप्टन होगा, फिर जेनॉन होगा। इस तरीके से आपके एलिमेंट्स होते हैं एटीन वाले ग्रुप के अंदर। ये किसका है? ये आपके एटीन वाले ग्रुप के सारे एलिमेंट्स है, ठीक है ना। तो आप देख रहे हो जो आर्गन है उसकी एटॉमिक नंबर आपकी कितनी आ रही है, आपको दिख रहा है उसकी एटॉमिक नंबर एटीन आ रही है। इसका मतलब कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो टू कॉमा, आपको कॉन्फ़िगरेशन करो तो आप क्या देख रहे हो, पोटेशियम और क्लोरीन उससे सेम आ रही है ना, कॉन्फ़िगरेशन तीनों की सेम देखने को मिलेगी। इसका मतलब आपका आर्गन करेक्ट ऑप्शन, इसको टिक करते हो और आगे बढ़ते चलते, ठीक है ना। तो आर्गन सेम तरीके से बिहेव कर रहा है S K plus and C L minus. चलो आगे बढ़ते हैं। An element X combines with oxygen to form an oxide XO, ठीक है। और जो ऑक्साइड है it is it is electrically conducting, बिजली पास करने में मदद करेगा बिल्कुल। Write the formula of the compound form when X reacts with chlorine. चलो ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, तो आप देख लो, पहले यहां बता दूं आपको मैं, थोड़ा इसको ऑब्जर्व करो। ऑक्साइड की फॉर्मूला क्या गिवन है, एक्सओ, एक्सओ। तो थोड़ा यहां देख लो आप इस चीज को, ये देखो, अगर मैं यहाँ पॉइंट आउट करके बता दूं, आप देखो ऑक्साइड की फॉर्मूला, ये देखो सेकंड वाले ग्रुप के अंदर एक्सओ दिख रहा है, मतलब जो सेकंड ग्रुप के आपके एलिमेंट्स दिख रहे हैं ये सारे बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम वगैरह, ये जो ऑक्साइड बनाएगा उसका फॉर्मूला आरओ के फॉर्म में होगा, मतलब बीईओ, एमजीओ, सीएओ, इस तरीके से होगा सब कुछ, ठीक है ना। तो ये तो कंफर्म है, जो आपका एलिमेंट एक्स है वो सेकंड ग्रुप से आ रहा है, ये तो कंफर्म हो गया, सेकंड ग्रुप से आपका एलिमेंट आ रहा है। चलो आप देखो सेकंड ग्रुप में सबकी थोड़ा एटॉमिक नंबर पर थोड़ा गौर करो। अगर बेरिलियम की बात करें, इसकी एटॉमिक नंबर कितनी होती है, फोर होती है, कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा टू। अगर बात करें मैग्नीशियम की, एटॉमिक नंबर ट्वेल्व होती है, कॉन्फ़िगरेशन करें शेल्स के अंदर two comma eight comma two. Calcium की होती है एटॉमिक नंबर ट्वेंटी, इसमें बीस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उन इलेक्ट्रॉन्स को शेल्स में डिवाइड करो तो हो जाएगा two comma eight comma eight comma two. आप क्या देख रहे हो इसके वैलेंस शेल में, इसके वैलेंस शेल में सारे के सेकंड ग्रुप के अंदर दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, इतना कंफर्म है। चलो अब थोड़ा यहां देख लो इस चीज को, क्वेश्चन को वापस से।
इतना कंफर्म है एलिमेंट एक्स सेकंड ग्रुप से आ रहा है और उसकी वैलेंसी टू है। तो चलो यहाँ नोट डाउन कर दो, आपका एलिमेंट एक्स सेकंड ग्रुप से आ रहा है, उसकी वैलेंसी हो गई टू। आपने अभी जस्ट देखा सारे के वैलेंस इलेक्ट्रॉन टू दिख रहे हैं, वैलेंसी टू है उसकी। और जो क्लोरीन है उसके क्लोरीन के पास 17 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसकी एटॉमिक नंबर 17 है, है ना, एटॉमिक नंबर 17 क्लोरीन आपका सेवनटीन्थ वाले ग्रुप से आ रहा होता है, हेलोजन है वो, ठीक है। इसे कॉन्फ़िगरेशन करो जरा, 17 की टू कॉमा एट कॉमा सेवन, ये होती है कॉन्फ़िगरेशन इलेक्ट्रॉन की। तो आप देखो लास्ट शेल में इसके वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन है। अगर ये किसी से कंबाइन करके बॉन्ड बनाएगा, नया मॉलिक्यूल बनाएगा, इसका मतलब क्या, इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा तभी तो ये बॉन्ड बनाएगा। इसको ऑक्टेट अचीव करना है, इसके पास सात इलेक्ट्रॉन है, इसको एक और अगर कोई दे दे तो खुश हो जाएगा, मेरे वैले मेरे वैलेंस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे। इसका मतलब इसकी वैलेंसी हो गई वन, क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब जब ये दोनों कंबाइन करके एक मॉलिक्यूल बनाएंगे, उसकी फॉर्मूला क्या होगी, क्रॉसिंग करवाओ जरा, इसकी इससे, इसकी एक्स इससे। तो आप क्या देख रहे हो, एक्स, ये देखो एक्स के पास वन गया तो एक्स सी एल टू, ये बोल सकते हो ना बिल्कुल। तो जो क्लोरीन के साथ बनेगा फॉर्मूला, वो जो आपके सेकंड वाले ग्रुप के एलिमेंट्स होंगे वो होगा एक्स सी एल टू। कहां पे दिख रहा है सही, ये देखो यहाँ पे गलती से पावर लगा दिया गया है, पावर को आप इग्नोर करो, ये पावर नहीं होगा बेसिकली, यहाँ पर इस तरीके से एक्स सी एल टू, ठीक है ना। ये सर का करेक्ट दिख रहा है आपको। इसका मतलब आपका जो भी एलिमेंट्स होगा, बात करें बेरिलियम की, बेरिलियम क्या बनाएगा, B E C L two, magnesium क्या बनाएगा, M G C L two, calcium क्या बनाएगा, C A C L two. आप देख रहे हो इस तरीके से आपकी क्लोरीन की लाइक नो क्लोराइड्स बनेगी when they will combine with the second group elements, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एन एलिमेंट एक्स, अच्छा इसको टिक तो मैंने करा ही नहीं था, आप टिक कर लेना यहाँ पे, अच्छा टिक कर दिया ना, चलो आगे बढ़ते हैं। Let's see the next question now. An element X has mass number 40 and contains 21 neutrons in its atom. तो बताने हैं किस ग्रुप में बिलोंग करता है वो। चलो पहले मैं यहाँ नोट डाउन कर दूं जो डेटा गिवन है हमारे पास। तो मास नंबर 40 गिवन है। अगर लेट से मेरा कोई एलिमेंट एक्स है, जो एक्स बताया गया, उसकी मास नंबर कितने गिवन है 40, उसमें 21 न्यूट्-, आपके न्यूट्रॉन्स दिख रहे हैं, बताने की उसकी, ठीक है। तो आप देख लो यहाँ पर ये है आपका मास नंबर, यहाँ पर आपका एटॉमिक नंबर होता है और यहाँ पर आपकी मास नंबर होती है। मास नंबर क्या होती है, mass number is equals to number of proton plus neutron, it is equals to number of proton plus neutron. तो आप देखो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन 40 गिवन है, that is P plus N is equals to 40, और न्यूट्रॉन कितने गिवन है 21, तो यहां से पी निकाल लो, P plus 21 is equals to 40, तो यहां से पी कितना आ जाएगा 19। मतलब आपके 19 प्रोटॉन्स है, जो आपका एलिमेंट एक्स है उसकी एटॉमिक नंबर हो गए 19, मतलब उसमें 19 प्रोटॉन्स आ गए और उसकी मास नंबर हो गई 40, ठीक है ना। तो 19 प्रोटॉन्स, आपको पता है कि न्यूट्रल एटम के अंदर अगर कोई न्यूट्रल एटम है तो उसमें जितने प्रोटॉन्स होंगे उतने इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे। तो ये जो एलिमेंट एक्स है इसमें 19 इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे बिल्कुल। अब अगर जरा उनको थोड़ा स्प्लिट करो, अगर उन इलेक्ट्रॉन्स को आप शेल्स में डिवाइड करो तो आप क्या देखोगे, कॉन्फ़िगरेशन कुछ ऐसी आएगी टू कॉमा एट कॉमा।
Two comma eight comma eight comma one ना, हाँ नाइनटीन हो गया बिल्कुल, two comma eight comma eight comma one. तो आप क्या देख रहे हो, जो आपका आप, आप ग्रुप कैसे देखते हो आप, आपको पता है ग्रुप देखने के लिए आप वैलेंसी को देखो, वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन को आपको मैंने बताया है, अगर वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन एक हो तो फर्स्ट वाले ग्रुप से आ रहा है, अगर वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन टू हो तो सेकंड ग्रुप से आ रहा होता है। आपको दिख रहा है यहाँ पे वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन वन दिख रहा है, इसका मतलब आपका ये एलिमेंट जरूर फर्स्ट वाले ग्रुप से आ रहा है, तो फर्स्ट वाला ग्रुप करेक्ट है ना, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। थोड़ा देख लो यहाँ पर सही है ना, बिल्कुल बहुत सिंपल था ना। चलो आगे बढ़ते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग elements, आपको कैल्शियम, आपको फिर, अ, ऑक्सीजन दिख रहा है, आपको आर्गन, सल्फर, ये सब दिख रहे हैं, ठीक है ना। अब बताने हैं कि which of this, uh, above elements would you expect in the, uh, in the group 16। चलो ठीक है, ये बताना है कौन से आपके एलिमेंट्स ग्रुप 16 में फिट बैठेंगे। देखते हैं थोड़ा सा कॉन्फ़िगरेशन करके देखेंगे। देखो ग्रुप बताना हो या पीरियड बताना हो, बिना कॉन्फ़िगरेशन करे बता नहीं पाओ, कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी। कैल्शियम की बात करें, इसकी एटॉमिक नंबर कितनी है, 20। कॉन्फ़िगरेशन करो जरा इसके शेल्स के अंदर, तो two comma eight comma eight comma two. अगर बात करें ऑक्सीजन की, अगर बात करो ऑक्सीजन की एटॉमिक नंबर 8, इसकी हो जाएगी कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा सिक्स, बिल्कुल। आर्गन की बात करें एटॉमिक नंबर 18, इसकी हो जाएगी two comma eight comma, two comma eight comma eight, हो गया ना, हाँ 18 हो गया बिल्कुल, two comma eight comma eight, ये हो गई आर्गन की। अगर बात करें सल्फर की, इसकी देखो सल्फर की एटॉमिक नंबर होती है 16, 16 गिवन है, इसे कॉन्फ़िगरेशन करो जरा टू कॉमा एट कॉमा सिक्स, ठीक है। बेरिलियम की होती है 4, तो बेरिलियम की कितनी हो जाएगी कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा टू। हीलियम की होती है 2, तो इसकी तो बस फर्स्ट वाले शेल में 2 इलेक्ट्रॉन होंगे। तो आप क्या देख रहे हो, आपको पीरियड नंबर 16 में लाने हैं। आपको पता है सिक्सटीन पीरियड में आने के लिए, सिक्सटीन वाले, अच्छा ग्रुप की बात करी गई है ना, सॉरी, सिक्सटीन वाले ग्रुप में आने के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए कि आपकी वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन 6 होने चाहिए, ये कंडीशन है। आपको पता है जिसका भी वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन 6 होगा तो सिक्सटीन ग्रुप से आ रहा है, अगर उसमें आप 6 में 10 ऐड कर दोगे तो हो गया 16, 16 ग्रुप से एलिमेंट आ रहा होता है। तो आप देखो यहाँ पर, अ, ऑक्सीजन की आपको दिख रहा है 6 इलेक्ट्रॉन है वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन, और ये है सल्फर की, इसके भी 6 वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये दोनों ही आपके सिक्सटीन वाले ग्रुप से आ रहे हैं ना। हाँ, oxygen and sulphur both are in sixteen group, जिनको हम लोग चैल्कोजेन से बोलते हैं, पहले देख के आए हैं, इनको चैल्कोजेन ग्रुप बोलते हैं, या आप ऑक्सीजन फैमिली बोल सकते हो इनको, ठीक है। तो कहां पर दिख रहा है आपको, ये देखो ऑप्शन डी है ना, सल्फर और ऑक्सीजन करेक्ट है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आगे बढ़ते चलते हैं, बहुत मजा आ रहा है। An element A belongs to the third period and group 16। ओहो चलो, find out the valency of A. A की वैलेंसी निकालनी है, कैसे निकालोगे, देखो थोड़ा मनोरंजन होना चाहिए। आ, थर्ड पीरियड, इसका मतलब ये तो कंफर्म है। पीरियड कैसे चेक करते हैं, वैलेंस शेल को देखिए कितने वैलेंस शेल है, तो इसका मतलब ये न्यूक्लियस होगा, उसके बाद फर्स्ट शेल होगा, ये दूसरा शेल होगा, ये तीसरा शेल। और क्या बोला है, ये सिक्सटीन ग्रुप से आ रहा है, इसका मतलब ये तो कंफर्म है कि इसके वैलेंस शेल में छह इलेक्ट्रॉन होंगे, तभी तो सिक्सटीन ग्रुप से आ रहा है ना। तो आप देखो यहाँ पर इसके वैलेंस शेल में छह इलेक्ट्रॉन होंगे, बिल्कुल फर्स्ट शेल में दो होंगे, इसके बाद आपके आठ इलेक्ट्रॉन्स होंगे और उसके बाद आपके थर्ड वाले शेल में छह इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इस तरीके से होंगे। इसका मतलब इसकी वैलेंसी कितनी हो गई, सिक्स, है ना। लास्ट शेल में आपके इसके छह इलेक्ट्रॉन्स है। अच्छा सॉरी सॉरी, लास्ट शेल में that is valence shell electron में छह इलेक्ट्रॉन्स है। आपको पता है ऑक्टेट अचीव करने के लिए दो, ये दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा ना, इस तरीके से देखो इसकी हो जाएगी एटॉमिक नंबर 16 कॉन्फ़िगरेशन 2,8,6। तो इसको ऑक्टेट अचीव करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि इसके पास आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए और ये खुश हो जाए, इसके वैलेंस शेल पूरा कंप्लीटली फिल हो जाए। इसका मतलब इसकी वैलेंसी हो जाएगी टू। तो ऑप्शन बी करेक्ट है ना, टू, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now, which of the following statement is not correct. तो जब ग्रुप में जा रहे हो ऊपर से नीचे, तो इसमें से कौन सी बातें सही नहीं है, सही नहीं है वो देखनी है। पहले पहला देखो, the chemical reactivity of metal increases, ये तो सही है। जैसे जैसे आप नीचे बढ़ोगे आपका एटॉमिक साइज बढ़ते हुए दिखेगा। एटॉमिक साइज बढ़ना मतलब कि आपकी मेटलिक कैरेक्टर भी बढ़ना। मेटल की खूबी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन लूज करना, और जो एटम साइज में जितना बड़ा होगा वो उतने अच्छे से इलेक्ट्रॉन लूज कर पाएगा, as because attraction between nucleus and valence electron घट जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत आसान, थोड़ी सी एनर्जी दो, खटाक से इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा आपका वैलेंस शेल वाला। तो मेटल्स की कैरेक्टरिस्टिक नीचे बढ़ रही होती है जैसे आप नीचे आ रहे होते हो। ऑप्शन बी देखो, the metallic character of element increases, ये तो सही है ना, मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रही है। अच्छा केमिकल रिएक्टिविटी की बात करी गई थी ऊपर में सबसे पहले वाले में, आपको पता है केमिकल रिएक्टिविटी बिल्कुल बढ़ती है, ऊपर से नीचे आओगे तो मेटल्स की केमिकल रिएक्टिविटी बढ़ती है, ये बिल्कुल सही है, है ना, ऊपर से नीचे आते वक्त। तो ऑप्शन बी जो आप देख रहे हो ये भी सही है, मेटेलिक कैरेक्टर भी बढ़ती है, केमिकल रिएक्टिविटी भी बढ़ रही है, मेटेलिक कैरेक्टर भी बढ़ रही है मेटल्स की। और देखो the size of atom increase, ये भी सही है, एटम की साइज भी बढ़ रही होती है आपकी जैसे नीचे आओगे। लेकिन ऑप्शन डी पढ़ो, द वैलेंस इलेक्ट्रॉन इंक्रीजेज, ये गलत है बिल्कुल। आपको पता है सेम ग्रुप के अंदर सारे के पास सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां बता दूं आपको, ये देख लो, समझ में आ जाएगा। जैसे फर्स्ट वाले ग्रुप को देखते हैं हम लोग एल्कली मेटल्स को, ठीक है ना, एल्कली वाले को। तो देखो फर्स्ट वाले ग्रुप में आप देखोगे आपका हाइड्रोजन दिख रहा होगा आपको, लिथियम दिखता है, सोडियम, पोटेशियम, ये सब दिख रहे होते हैं। हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है तो ये न्यूक्लियस, और उसके बाद पहला इलेक्ट्रॉन होगा यहाँ पर एक। अगर बात करें लिथियम की, इसकी एटॉमिक नंबर थ्री, कॉन्फ़िगरेशन टू कमा वन। अगर बात करें सोडियम की, एटॉमिक नंबर इलेवन, two comma eight comma one. Potassium की, ये देखो पोटेशियम की एटॉमिक नंबर होती है नाइनटीन, कॉन्फ़िगरेशन टू कमा एट कमा एट कमा वन। तब क्या देख रहे हो सारे के देखो, इसके वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन, इसके एक इलेक्ट्रॉन, इसके इलेक्ट्रॉन, इसका मतलब वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन बढ़ नहीं रहा है। सेम ग्रुप के अंदर वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन उतनी ही होती है, बस आपकी हाँ बस आपके ये है कि आपके शेल बढ़ रहे हैं। जैसे देखो हाइड्रोजन के पास एक शेल था, लिथियम के पास दो शेल है, सोडियम के पास तीन और पोटेशियम के पास चार। तो हाँ, बिल्कुल आपका एटॉमिक साइज बढ़ रहा होता है, आपके नंबर ऑफ शेल्स पर वो भी बढ़ रहे होते हैं, लेकिन आपके valence shell electron last shell के अंदर इलेक्ट्रॉन नंबर सेम ही रहता है आपका। तो इसका मतलब valence shell electron it not increases, it remains the same. तो ऑप्शन हमको इनकरेक्ट फाइंड करना था और ऑप्शन डी इनकरेक्ट है, इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। Let's see the next question now. चलो, which of the following set of elements is written in the order of their increasing metallic character? Metallic character देखनी है आपको। चलो तो पहला आप देखो यहाँ पर क्या है, लिथियम सोडियम पोटेशियम की बात करेंगे। पहले देखो यहाँ पर थोड़ा समझ लो इसको। तो सबसे पहले आपको दिख रहा है लिथियम सोडियम पोटेशियम। आपको पता है कि ऊपर से नीचे आओगे तो आप क्या देखने हमको यहाँ पर थोड़ा देख ले, मेटेलिक कैरेक्टर ना। हाँ आपको पता है ऊपर से नीचे आते वक्त मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रही होती है बिल्कुल। तो सबसे ज्यादा मेटेलिक कैरेक्टर होगा पोटेशियम के पास, उससे थोड़ी कम सोडियम के पास और सबसे कम लिथियम के पास। तो यहाँ पर थोड़ा चेक करो, नहीं यहाँ पर तो उल्टा है, सबसे ज्यादा पोटेशियम के पास तो है बिल्कुल सही है, लेकिन उससे कम होनी चाहिए थी सोडियम के पास, लेकिन बीच में लिथियम दिया ये तो बिल्कुल गलत है, ये तो गलत हो गया। ऑप्शन बी देखो आपको कार्बन ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, ये कहां पे मिलेंगे आपको, ये देखो यहां पर, ये देखो आपको सेकंड पीरियड के अंदर दिख रहा है कि नहीं, मैं जरा यहां पे दिखा दूं। ये देखो कार्बन ऑक्सीजन नाइट्रोजन यहां पर ये रहा। आपको पता है कि along the, along the period your metallic character decreases, it decreases ना, नॉन मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ रहा होता है। इसका मतलब, इसका मतलब अगर मैं इसको अरेंज करूं in their increasing metallic character तो कैसा आएगा, सबसे पहले होगा कार्बन, है ना, सबसे पहले कार्बन, उसके बाद नाइट्रोजन और फिर होगा ऑक्सीजन, इस तरीके से। तो आप देखो जरा ये मैच कर रहा है क्या, बिल्कुल नहीं। देखो यहाँ पे नाइट्रोजन का होना चाहिए था बीच में, लेकिन यहाँ पे नाइट्रोजन का सबसे ज्यादा दिखा रहा है मेटेलिक कैरेक्टर, बिल्कुल गलत है, ये भी गलत हो गया। ऑप्शन सी चेक करो, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम सिलिकॉन, ये कहां से आ रहा है जरा देखो यहाँ पर, ये देखो मैग्नीशियम एल्यूमिनियम, यहाँ पर आपको देख रहे हो, यहाँ पर देखो सेकंड ग्रुप में चेक करो, मैं मार्क करके दिखा दूं, ये देखो मैग्नीशियम, ये देखो यहाँ पर मैग्नीशियम दिख रहा है और यहाँ पे एल्यूमिनियम दिख रहा है और यहाँ पे सिलिकॉन दिख रहा है, यही तीनों था ना, हाँ मैग्नीशियम एल्यूमिनियम सिलिकॉन, सिलिकॉन बिल्कुल। तो आप क्या देख रहे हो, आपको मैंने पहले बताया पीरियड के अंदर आपकी मेटेलिक कैरेक्टर घट रही होती है, इसका मतलब सबसे ज्यादा मेटेलिक कैरेक्टर होगी आपकी, अच्छा लेट मी सिलेक्ट इट, सबसे ज्यादा मेटेलिक कैरेक्टर होगी आपकी मैग्नीशियम के पास, बिल्कुल ऐसा होना चाहिए था मैग्नीशियम, उससे कम मेटेलिक कैरेक्टर होगी आपके एल्यूमिनियम के पास और सबसे कम होगी आपके सिली-, सिलिकॉन के पास। आपको पता है सिलिकॉन क्या है, एक मेटलॉइड है, ठीक है। सबसे ज्यादा मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, फिर सिलिकॉन। जरा चेक करो तो मैच कर रहा है क्या इससे, चेक करते हैं, सबसे ज्यादा नहीं, ये तो बिल्कुल गलत दिखा। देखो सबसे ज्यादा होना चाहिए था मैग्नीशियम के पास, यहाँ तो उल्टा है, यहाँ सबसे ज्यादा सिलिकॉन के पास दिख रहा है और सिलिकॉन तो मेटलॉइड है, ठीक है, बिल्कुल गलत है ये। ऑप्शन डी देखो बेरिलियम मैग्नीशियम कैल्शियम, हो सकता है ये सही हो जाए, बेरिलियम मैग्नीशियम कैल्शियम कहां से आ रहे हैं जरा चेक करो, बेरिलियम मैग्नीशियम और कैल्शियम यहां से आ रहा है। देखो ये आपको दिख रहा है बेरिलियम, ये दिख रहा है आपको मैग्नीशियम और ये दिख रहा है कैल्शियम, ये सही दिख रहा है। देखो सबसे ज्यादा मेटेलिक कैरेक्टर होगी कैल्शियम के पास, ऐसे सबसे ज्यादा कैल्शियम के पास, उससे थोड़ी कम होगी मैग्नीशियम के पास और उससे थोड़ी कम होगी बेरिलियम के पास। ये जरा दिख रहा है क्या, देखो तो, हाँ देखो कैल्शियम मैग्नीशियम बेरिलियम, ठीक है ना, ये बिल्कुल सही है। तो आप देख रहे हो ना, इस तरीके से आपको मेटेलिक कैरेक्टर देखना पड़ता है ग्रुप के अंदर। तो ग्रुप के अंदर जैसे जैसे नीचे बढ़ोगे मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ेगी और पीरियड के अंदर आपकी मेटेलिक कैरेक्टर घटेगी। तो ऑप्शन डी सही है ना, इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। Let's see the next question now. चलो, the atom of an element has, अच्छा उसे कॉन्फ़िगरेशन गिवन है, क्या निकालनी है, तो which of the following element would it be chemically similar. अच्छा ठीक है, केमिकल प्रॉपर्टी दोनों की सिमिलर आई ये बतानी है। तो आपका एक एलिमेंट है जिसकी आपकी दिख रही है कॉन्फ़िगरेशन two comma eight comma seven, इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, two plus eight ten, ten plus seven seventeen. इसका मतलब ये जो आपका एलिमेंट है उसके पास सेवनटीन इलेक्ट्रॉन्स है। आपको पता है सेवनटीन किसके पास होते हैं, क्लोरीन के पास, बिल्कुल क्लोरीन की एटॉमिक नंबर सेवनटीन होती है, उसके पास सेवनटीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब बताने कि यहाँ पे आपको दिख रहा है नाइट्रोजन दिख रहा है, फास्फोरस, सोडियम और फ्लोरीन, इन चारों में से किसकी केमिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल की बात नहीं कर रहे, केमिकल प्रॉपर्टी आपके क्लोरीन से मैच करेगी। आपको पता है केमिकल प्रॉपर्टी को बताने के लिए मेंडलीव ने क्या करा था, उसने फॉर्मूला दिया था कि सेम ग्रुप के अंदर जो जो एलिमेंट्स होंगे, अगर वो सेम टाइप का ऑक्साइड बना रहे हैं, मतलब आपके पास दो चार एलिमेंट्स अगर हो और आपको, आपने उनको सबको सेम ग्रुप में ना डाला है, इसका मतलब ये तो कंफर्म है उनकी केमिकल रिएक्टिविटी सेम है, क्योंकि वो सारे सेम टाइप का ऑक्साइड्स और हाइड्राइड्स बनाएँगे। और आप जानते हो ग्रुप के अंदर आपकी वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन क्या होती है, सेम होती है ना, आपको ये भी पता है। सेम ग्रुप, जैसे मैं बात करूं ग्रुप वन की, उन सारे के वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन वन होते हैं। ग्रुप टू की बात करें जिसको हम लोग एल्कलाइन अर्थ मेटल भी बोलते हैं, उन सारे के वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन दो होते हैं। इस तरीके से पहले मैं कॉन्फ़िगरेशन करूं, इसको क्लियर हो जाएगा। देखो इसका थोड़ा कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, नाइट्रोजन कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा फाइव, अगर बात करें फास्फोरस की एटॉमिक नंबर फिफ्टीन, कॉन्फ़िगरेशन two comma eight comma five, sodium की एटॉमिक नंबर इलेवन कॉन्फ़िगरेशन two comma eight comma one, और फ्लोरीन की एटॉमिक नंबर नाइन कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा एट कॉमा, अच्छा नाइन है ना, टू कॉमा सेवन हो जाएगा, लो हाँ टू कॉमा सेवन। तो आप देख रहे हो ना, मैंने पहले बताया दोनों की केमिकल प्रॉपर्टी सेम होना मतलब क्या, दोनों को सेम ग्रुप में आना चाहिए, और सेम ग्रुप में आना मतलब क्या, ग्रुप के अंदर आपको पता है कि वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, तो दोनों के पास लास्ट शेल में सात इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अब बात करें क्लोरीन की, इसी कॉन्फ़िगरेशन करो कितनी हो जाएगी, टू कॉमा एट कॉमा सेवन, देख रहे हो क्लोरीन के पास भी सात वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन है और फ्लोरीन के पास भी है, इसका मतलब इन दोनों की केमिकल रिएक्टिविटी सेम होगी। और दोनों आपके कहां से आ रहे हैं, आपको पता है दोनों आपके सेवनटीन्थ ग्रुप से आ रहे हैं, ये सब हेलोजन फैमिली है, क्लोरीन फ्लोरीन सब सेवनटीन्थ ग्रुप से आ रहे होते हैं, ठीक है ना। तो फ्लोरीन करेक्ट ऑप्शन, इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। Let's see the next question now.
चलो, एन एलिमेंट हैज 12 प्रोटॉन्स है। अब बताने हैं कि कौन से पीरियड और ग्रुप से आ रहा है वो, ये तो बहुत सिंपल है। प्रोटॉन नंबर गिवन है, उसको देख के बताने हैं कौन से पीरियड और कौन से ग्रुप से आ रहा है। ये देखो, आपको पता है नंबर, अगर न्यूट्रल एटम की बात करूँ, मतलब वो आयन ना हो, ना तो वो कटायन हो ना वो अनायन हो, न्यूट्रल एटम हो, तो उसके अंदर अगर जितने प्रोटॉन होंगे उतने इलेक्ट्रॉन्स भी होंगे। तो 12 प्रोटॉन मतलब 12 इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन का कॉन्फ़िगरेशन करो शेल्स के अंदर, कितना हो जाएगा, two comma eight comma two, two comma eight comma two. ये एलिमेंट कौन सा है, मैग्नीशियम है। आपको पता है मैग्नीशियम की एटॉमिक नंबर 12 होती है, उसमें 12 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब चेक करो, आपको अगर ग्रुप देखना हो तो आपको क्या देखना पड़ता है, वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन को। अगर वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन 3 से कम हो तो जो दिख रहा है वही सच्चाई है। इसका मतलब इसमें वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन आपको 2 दिख रहा है, दैट मींस ये एलिमेंट आपका सेकंड ग्रुप से आया, ये तो कंफर्म है, ग्रुप नंबर 2। और पीरियड देखने के लिए आपको नंबर ऑफ शेल देखने पड़ते हैं। आपको दिख रहा होगा 3 शेल, 3 शेल ना, आपका ये न्यूक्लियस होगा, उसके बाहर पहला शेल, उसमें आपका 2 इलेक्ट्रॉन होंगे इस तरीके से, 1 2। सेकंड वाले शेल में 8 इलेक्ट्रॉन होंगे इस तरीके से, यहाँ पे 8, और थर्ड वाले शेल में आपके 2 इलेक्ट्रॉन होंगे इस तरीके से, ठीक है ना। तो आपके शेल नंबर 3 है मतलब पीरियड 3, और वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन 2 है मतलब ग्रुप 2। तो सेकंड ग्रुप और थर्ड पीरियड कहां पे दिख रहा है, देखो फर्स्ट में ही दिख रहा है, देखो सेकंड, अच्छा सेकंड ग्रुप और थर्ड पीरियड, हाँ बिल्कुल ये सही है ना, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. An element has atomic, अच्छा एटॉमिक नंबर गिवन है और बताने हैं कि, uh, to which group and period does it belongs. तो ग्रुप और पीरियड बताओ, साथ साथ बताओ ये मेटल है कि नॉन मेटल है, ये दोनों बताने हैं। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखो बताते हैं कैसे करोगे, ये भी सिंपल है। एटॉमिक नंबर 17, आपको पता है जितने प्रोटॉन्स होते हैं, अगर मैं बात करूं न्यूट्रल एटम के अंदर, जो उसकी एटॉमिक नंबर होती है उतनी ही उसकी नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी होती है, उतनी ही उसकी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी होती है। तो एटॉमिक नंबर 17 मतलब क्या, उसमें 17 इलेक्ट्रॉन्स है, और ये किसमें होते हैं, क्लोरीन में। इसे कॉन्फ़िगरेशन करो जरा, इसकी हो जाएगी टू कॉमा एट कॉमा सेवन। तो आप क्या देख रहे हो, इसके पास वैलेंस शेल 7 इलेक्ट्रॉन्स है। आपको पता, मैंने पहले बताया, अगर 2 से ज्यादा दिख रहे हो, 3 4 5 6 7, तो उसमें 10 ऐड करना पड़ेगा, तब जाके आपको उसका ग्रुप नंबर पता चलेगा। इसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन 7 है, इसमें 10 ऐड करो तो 7 प्लस 10 हो जाएगा 17। इसका मतलब ये आपका सेवनटीन्थ ग्रुप से आ रहा है, आपको पता है बिल्कुल, क्लोरीन सेवनटीन्थ ग्रुप से आ रहा होता है, वो हेलोजन फैमिली में से आ रहा होता है, ठीक है, सेवनटीन्थ ग्रुप में। और पीरियड देखने के लिए नंबर ऑफ शेल देखो, तो थर्ड 3 शेल दिख रहे हैं, मतलब थर्ड पीरियड, तो ये थर्ड पीरियड से आ रहा है, सेवनटीन्थ ग्रुप से आ रहा है। और क्लोरीन आपको पता है कौन सा है, पी ब्लॉक एलिमेंट है ना, पी ब्लॉक एलिमेंट आपको पता है। इस तरीके से देखो, यहाँ पर आपके ग्रुप 1 होंगे, यहाँ पर ग्रुप 2 होगा, बीच बीच में ट्रांजिशन एलिमेंट्स होंगे, और यहाँ पे आपके बाकी आपकी नॉन मेटल और मेटलॉइड होंगे। तो आपका यहाँ ग्रुप सेवनटीन्थ वाले ग्रुप में से कहीं यहाँ पर, हाँ सेवनटीन्थ वाले ग्रुप में से आपका, आ, ये क्लोरीन आ रहा है, ठीक है। तो ग्रुप नंबर 17 और पीरियड नंबर कितना, पीरियड नंबर 3, और ये क्या है, नॉन मेटल। तो ऑप्शन देखो कहाँ करेक्ट दिख रहा है, ऑप्शन बी देखो, Group number 17 period number 3, और ये क्या है, नॉन मेटल, आपको पता है क्लोरीन। देखो यहाँ पर अगर फंसता ना, यहाँ पर, यहाँ कहीं पे ग्रुप 1 और 2, तो वो होता मेटल, एज बिकॉज यहाँ पर फंसा है ग्रुप 17 में इस तरफ, तो ये है आपका नॉन मेटल। अब देखो ऐसा नहीं है कि आपके ये वाले, जैसे यहाँ होता है 13 से लेके 18, अगर मैं बात करूँ इस तरफ की तो 13 से लेके 18 वाले होते हैं यहाँ पे ग्रुप नंबर्स। यहाँ पे आपके नॉन मेटल भी होते हैं और मेटलॉइड्स भी होते हैं, जैसे आपका सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक वगैरह हो गया, ये सब आपके नॉन, आपके मेटलॉइड्स होते हैं। लेकिन ऑल दो आपका क्लोरीन आपको पता है नॉन मेटल है, तो ऑप्शन बी सही था, इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। Let's see the next question now, which of the following. अच्छा यहाँ बताने हैं एटॉमिक साइज का करेक्ट ऑर्डर। क्या क्या दिख रहा है आपको? आ, रूबिडियम दिख रहा है, पोटा-, आपको सोडियम, पोटेशियम, सीजियम और लिथियम दिख रहा है। ये सब कहाँ से आ रहे हैं आप देखो यहाँ पर फर्स्ट ग्रुप में से आ रहा है ये सारे। देख लो यहाँ पे क्या क्या दिख रहा था आपको, आपको लिथियम दिख रहा था, आ, ये देखो लिथियम दिख रहा था आपको, पोटेशियम दिख रहा था, स-, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, ये सब दिख रहे हैं। आपको पता है कि अगर ग्रुप में नीचे जाओगे तो एटॉमिक साइज बड़ा होते जाएगा, एटॉमिक रेडियाई बढ़ेगा। इसका मतलब सबसे ज्यादा रेडियाई किसकी होगी, सबसे ज्यादा होगी आपकी सीजियम की, उससे थोड़ी कम होगी रूबिडियम की, उससे कम होगी पोटेशियम की, उससे कम होगी सोडियम की, उससे कम होगी लिथियम की, है ना, इस तरीके से होगा। देखो जरा देखो किससे मैच कर रहा है, अच्छा ऊपर में मैच कर, देखो सबसे पहले सीजियम सबसे बड़ा, सॉरी सीजियम सबसे बड़ा, उससे छोटा रूबिडियम, उससे छोटा आपका दिख रहा है, अ, पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर लिथियम। तो option 1 is correct in their increasing atomic mass के फॉर्म में दिख रहा है आपको, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. अब यहाँ बताने हैं एटॉमिक साइज का करेक्ट ऑर्डर। बिल्कुल आपको यहाँ दिख रहा है आयोडीन, आपको पता है आयोडीन की एटॉमिक नंबर कितनी होती है, ये देखो यहाँ पर उसकी एटॉमिक नंबर आपको दिख रहा होगा 53। कहां पर है, नजर आ रहा है कि आयोडीन? आप जरा नजर घुमाओ कहां पर आपके दिख रहा होगा सेवनटीन्थ ग्रुप में, सेवनटीन्थ ग्रुप में फिफ्थ पीरियड, कहां पर देख लो यहाँ पर सेवनटीन्थ ग्रुप फिफ्थ पीरियड, यहां पर आयोडीन, ये देखो seventeenth group and period number 5, यहां पर दिख रहा है ना आयोडीन, बिल्कुल। इसकी एटॉमिक नंबर कितनी है, 53। एटॉमिक नंबर मतलब इसमें 53 इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, 53 इलेक्ट्रॉन्स। अब देखो अगर आपको आई से आई प्लस बनाना हो, मतलब अगर उसको आपको कटायन बनाना हो आई प्लस, तो क्या करोगे, एक इलेक्ट्रॉन लूज करवाओगे। जैसे आई की बात करें, आयोडीन एटॉमिक नंबर 53, अगर इसको बनाना है आई प्लस, तो इसमें से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालो तो कितना बचेगा, देन 52 हो जाएगा। अगर बात करें आई माइनस की, अगर इसको आपको बनाना है अनायन, तो एक इलेक्ट्रॉन गेन करवा दो, इनिशियली है 53, गेन करने के बाद हो जाएगा 54, है ना। और आपको पता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ाओगे मतलब क्या, शेल नंबर बढ़ेगा। अब सेम शेल में थोड़े आप ठूसोगे इलेक्ट्रॉन्स को, उसमें तो नहीं डालोगे ना। इलेक्ट्रॉन्स अगर आप बढ़ाओगे मतलब वो एटम बड़ा होगा, इलेक्ट्रॉन्स कम करोगे मतलब इलेक्ट्रॉन छोटा होगा। इसका मतलब सबसे बड़ा कौन होगा आपका, सबसे बड़ा आपका आई माइनस होगा। सबसे बड़ा, ये देखो अरेंज कर दूं, सबसे बड़े बड़ा आपका एटॉमिक साइज के फॉर्म में आई माइनस, उससे थोड़ी छोटी होगी आपकी आई, और सबसे छोटी होगी आपकी आई प्लस। किससे मैच कर रहा है देखो जरा, हम्म, ये देखो यहाँ पर, हाँ ये वाला ऑप्शन बी देखो, सबसे बड़ी आपकी आई माइनस, उसके बाद I and then I plus, ये ये ऑर्डर है of their, of their, um, atomic size के, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, let's see the next question now. Which of the following elements A B C D E, पांच एलिमेंट गिवन है, उनके एटॉमिक नंबर भी आपको गिवन है। अब बताने हैं कि कौन-कौन से एलिमेंट सेम पीरियड से आ रहे हैं। बिल्कुल सही है, सेम पीरियड से बताने हैं तो सिंपल भी है काफी। एटम, अगर मैं बात करूं एलिमेंट ए की, एटॉमिक नंबर 2, इसका मतलब इसमें दो इलेक्ट्रॉन है। अगर बात करें एलिमेंट बी की, एटॉमिक नंबर 3, कॉन्फ़िगरेशन 2,1। अगर आप बात करें एलिमेंट सी की, एटॉमिक नंबर 7, कॉन्फ़िगरेशन 2,5। एलिमेंट डी की बात करें, एटॉमिक नंबर 10, कॉन्फ़िगरेशन 2,8। एट, uh, एलिमेंट डी ई की बात करें, एलिमेंट ई में एटॉमिक नंबर 30 है, उसमें 30 इलेक्ट्रॉन्स है, उस 30 इलेक्ट्रॉन्स को नंबर ऑफ शेल में डिवाइड करो तो कैसा दिखेगा। एलिमेंट ई की बात करें तो 2,8,8,3, अच्छा 30 है ना, अच्छा उसमें 30 है, देखो तो two comma eight comma, uh, two comma eight comma eighteen three हो गया ना, देखो 18, 20, 29, 30, ये लो दो हो गए, हो गया 30, 18, 19, 20, 28, 30। हाँ ये देखो इस तरीके से आपको दिख रहा है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैंने कर दी। आपको चेक करना है कौन कौन से सेम पीरियड से आ रहे हैं, इसका मतलब जिनके नंबर ऑफ शेल सेम होंगे वो सेम पीरियड से आ रहे होंगे ना, ऐसे तो देखते हैं ना। ग्रुप देखने के लिए आप वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को देखते हो और पीरियड देखने के लिए आप नंबर ऑफ शेल्स को देख रहे होते हो। तो आप देखो यहाँ पर इसके पास तो एक ही शेल है, इसके पास तो एक ही शेल है, ये न्यूक्लियस, इसके बाद पहला शेल उसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इसके पास तो दो शेल है, और ये देखो, आ, इसके पास दो शेल है। अगर बात इसके पास दो शेल आपको दिख रहा है, इसके पास दो शेल दिख रहा है, आ, इसके पास भी दो शेल आपको दिख रही है, है ना, इसके पास, लेकिन इसके पास चार शेल है। इसका मतलब element B C and D है ना, element B C and D तीनों के पास दो दो शेल दिख रहे हैं, मतलब दोनों आपके सेकंड पीरियड से आ रहे हैं। तो बी सी और डी कहां दिख रहा है, देखो ऑप्शन बी में ये दिख रहा है ना, बिल्कुल दोनों आपके सेकंड पीरियड से आ रहे हैं। टिक करो और आगे बढ़ते चलो। ऑप्शन ए कहां से आ रहा है, उसके पास एक शेल है, मतलब वो आपके फर्स्ट, फर्स्ट पीरियड से आ रहा है। और, अ, एलिमेंट ई को देखो, उसके पास चार शेल है, इसका मतलब वो फर्स्ट वा-, फोर्थ वाले पीरियड से आ रहा होता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। द एलिमेंट, उसकी एटॉमिक नंबर गिवन है, इज हार्ड, कुछ प्रॉपर्टी गिवन है उसकी, एटॉमिक नंबर 14 है, वो हार्ड भी है, एसिडिक ऑक्साइड बना रहा है, साथ साथ it also forms a covalent halide, covalent halide भी बना रहा है, उसकी एसिडिक ऑक्साइड भी है और वो काफी हार्ड भी है। एटॉमिक नंबर 14 है, बताने कि एलिमेंट कौन सा है। देखो काफी कुछ डेटा आपको गिवन है, काफी डेटा गिवन है आपको, उसके बेसिस से बताने एलिमेंट है क्या। चलो एटॉमिक नंबर 14 है ना, इसे कॉन्फ़िगरेशन करो जरा। एटॉमिक नंबर 14, लेट्स, लेट्स एलिमेंट एक्स, uh, एक्स है, 14 की कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी two comma eight comma four, two comma eight comma four. इसके वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन है। अगर आपको ग्रुप बताने हो कौन से ग्रुप से आ रहे हैं, तो आप देखो वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन है, ग्रुप बताने के लिए 10 ऐड करो इसमें, 10 प्लस 14 हो जाएगा 14। इसका मतलब एलिमेंट एक्स आपका फोर्टीन्थ ग्रुप से आ रहा है, फोर्टीन्थ ग्रुप, और पीरियड कहाँ है देखो तीन शेल है मतलब थर्ड पीरियड, तो फोर्टीन्थ ग्रुप से आ रहा है और थर्ड पीरियड से आ रहा है, ठीक है, फोर्टीन्थ ग्रुप और थर्ड पीरियड, जरा चेक करो यहाँ पर, और एटॉमिक नंबर फोर्टीन है। आप देखोगे, मैंने तो डाला नहीं periodic table, आप क्या देखोगे, ये आपका सिलिकॉन है, सिलिकॉन की एटॉमिक नंबर फोर्टीन होती है, और आप चेक करके देखना वो फोर्टीन्थ ग्रुप से आ रहा होता है उसकी और, और थर्ड पीरियड से आ रहा होता है, तो फोर्टीन्थ ग्रुप में भी है, थर्ड पीरियड में भी है, उसकी एटॉमिक नंबर फोर्टीन भी है, और ये है सिलिकॉन। और आपको पता है सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ये सब कैसे हैं आपके, ये सब ना ही मेटल है ना ही नॉन मेटल है, ये क्या है आपके मेटलॉइड। मेटलॉइड क्यों है? देखो मेटल क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज करते, नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं, लेकिन इसके पास तो चार इलेक्ट्रॉन्स है, इसके वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहे हैं। इसका मतलब अगर इसको ऑक्टेट अचीव करना हो तो ना तो ये चार इलेक्ट्रॉन लूज करेगा ना चार इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा गेन करेगा, ये बल्कि दूसरे एलिमेंट के साथ जब बॉन्ड बनाएगा चार इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करेगा, है ना। एज बिकॉज चार इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा है, इसका मतलब ये कोवैलेंट हैलाइड बनाएगा। When it will react with, uh, I mean halogens, it will form covalent halide, मतलब कोवैलेंट बॉन्ड। और कब बन रहा होता है? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से। और शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कौन कर रहे होते हैं? मेटलॉइड्स कर रहे होते हैं। सिलिकॉन आपका मेटलॉइड है, तो ऑप्शन बी करेक्ट है, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. Which of the following does not increases? तो जब नीचे बढ़ोगे ग्रुप के अंदर तो कौन सी चीजें नहीं बढ़ रही होती है? जरा देखो इसको, एटॉमिक रेडियस ये तो बढ़ रहा होता है, जैसे जैसे नीचे आओगे किसी भी ग्रुप के अंदर, किसी भी आपके टोटल एटीन ग्रुप्स नोन है, किसी भी ग्रुप में नीचे आओगे आपका एटॉमिक साइज ग्रेजुअली बढ़ रहा होता है, ठीक है। अगर बात करें मेटेलिक कैरेक्टर की, वही बढ़ रही होती है, जैसे जैसे नीचे बढ़ोगे तो आपकी मेटेलिक कैरेक्टर एटम बड़ा हो रहा होता है, आपके भारी भारी मेटल्स आपके आ रहे होते हैं जैसे जैसे नीचे आओगे। अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की बात करें, valence electron remains the same, although आपके नंबर ऑफ, नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहे होते हैं, जैसे जैसे नीचे बढ़ोगे आपका नंबर ऑफ शेल्स बढ़ रहा होता है, लेकिन आपका वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन मतलब लास्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन है वो सबके लिए सेम है। जैसे ग्रुप वन की बात करें, ग्रुप वन में जितने भी एलिमेंट्स है सारे के वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन में, मतलब वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन है। अगर ग्रुप टू की बात करें जिसमें मैग्नीशियम, कैल्शियम वो सब आता है, उन सारे के वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब सेम ग्रुप के अंदर वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन नंबर सेम होता है। लेकिन यहाँ पे क्या बात करेगा ये, which of the following does not increases, बिल्कुल सही है, इसका मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन नहीं बढ़ रहा होता है। ऑप्शन डी देखो, number of shell in an element, हाँ ये तो बढ़ रहा होता है, ऊपर से नीचे आओगे नंबर ऑफ शेल भी आपका बढ़ रहा है, मेटेलिक कैरेक्टर भी बढ़ रहा है, एटॉमिक रेडियस भी बढ़ रहा है, लेकिन आपकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन नहीं बढ़ रही है, वो सेम रहती है। हमको ये तो देखना था क्या नहीं बढ़ती है, तो ऑप्शन सी करेक्ट है ना, that valence electron doesn't increases, it remains the same throughout the group, ठीक है ना। इस, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. Element X की बात करी गई, उसकी मास नंबर गिवन है और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स गिवन है। ये भी सिमिलर है ना, एक, एक क्वेश्चन करके आए थे, उसे सिमिलर काफी दिख रहा है ये। तो देखो एलिमेंट एक्स है, उसकी मास नंबर कितनी गिवन है, फोर्टी, ऊपर लिखते हैं मास नंबर को, और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कितने हैं, ट्वेंटी वन। तो देखो आपको पता है mass number is the summation of proton and neutron. तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन 40 है, जिसमें से न्यूट्रॉन कितना गिवन है 21, तो पुट करो वैल्यू, तो कितना आ जाएगा proton plus 21 is equals to 40, और यहाँ से आपको क्या दिख रहा है, proton is equals to 40 minus 21 is 19, it is 19 ना, बिल्कुल। इसा जरा कॉन्फ़िगरेशन करो नाइनटीन्थ का। देखो एक न्यूट्रल एटम के अंदर जितना प्रोटॉन होता है उतना ही उतना ही इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं न्यूट्रल एटम के अंदर, जब वो आयन और कटायन ना बना हो तब की बात करें तो प्रोटॉन नंबर 19, इलेक्ट्रॉन्स भी 19 होंगे उसमें। कॉन्फ़िगरेशन करो शेल्स के अंदर, कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा टू कॉमा एट कॉमा नाइन। इसका मतलब आपको लास्ट वैलेंस शेल में 9 इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं, मतलब अच्छा 19 है ना, टू कॉमा एट कॉमा, अच्छा सॉरी मैंने 9 डाल दिया, टू कॉमा एट कॉमा एट कॉमा सही है ना 1, हाँ मैंने भी क्या कर दिया, आपको पता है ना, आपको पता है कि एक सेल में 8 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं आपके, ठीक है ना, उससे ज्यादा नहीं आ सकते हैं। तो two comma eight comma eight comma one, तब क्या दिख रहा है, वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन दिख रहा है आपको। वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन मतलब क्या, ये आपका फर्स्ट ग्रुप से आया हुआ है, बिल्कुल ये तो आपको देखना है। ग्रुप देखने के लिए आप वैलेंस वैलेंस इलेक्ट्रॉन को देखो, वैलेंस इलेक्ट्रॉन 1 है तो मतलब ये फर्स्ट वाले ग्रुप से आया, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. Which of the following statement is not correct about the trend? अच्छा नीचे आने की बात करिए ना, अलोंग द ग्रुप, जब ऊपर से नीचे आओगे तो कौन सी सही नहीं है, इसमें से कैरेक्टर देखो। The chemical reactivity of non metal decreases, chemical reactivity of non metal decreases, ये सही है क्या? बिल्कुल सही है, बिल्कुल। जब ऊपर से नीचे आओगे ना तो आपकी केमिकल रिएक्टिविटी ऑफ मेटल्स बढ़ेगी, ये नोट कर लो। ऊपर से नीचे आओगे अलोंग द ग्रुप तो chemical reactivity of metal increases but the chemical reactivity of non metal decreases, ये बिल्कुल सही है। The metallic character of element increases, ये भी सही है। ऊपर से नीचे आओगे तो भारी भारी मेटल्स के पास पहुंचोगे, मतलब आपकी मेटेलिक कैरेक्टर बढ़ेगी, ये भी सही है। The size of atom decreases, ये गलत है, ये गलत है। ऊपर से नीचे आओगे तो आपका एटम बड़ा होता जाएगा, your atomic radii will increase, hence your size of atom will increase, it will not decrease. Option D पढ़ो, the valence electrons remain same, बिल्कुल सही है। सेम ग्रुप के अंदर सारे एलिमेंट की वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम होती है, पहले ही बता के आए हैं। हमको इनकरेक्ट फाइंड करना था, ऑप्शन सी इनकरेक्ट है क्योंकि एटॉमिक साइज घट नहीं रहा होता है बल्कि बढ़ रहा होता है ग्रुप के अंदर, तो इसको टिक करते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। It is a correct option. Let's move on. आपको एक एटम गिवन है, उसी कॉन्फ़िगरेशन गिवन है, अब बताने हैं कि इसमें से किसकी केमिकल रिएक्टिविटी इन सबसे मैच कर रही है, इन सब में से किसी एक एलिमेंट में से देखते हैं। चलो अब मैंने बताया केमिकल रिएक्टिविटी कैसे देखते हो। केमिकल रिएक्टिविटी देखने के लिए आप वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन को देखो, जिन दो एलिमेंट्स के वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन सेम है मतलब वो सेम ग्रुप से आ रहे हैं और सेम ग्रुप के अंदर केमिकल रिएक्टिविटी सबकी सेम होती है, आपको पता है ना, सेम ग्रुप के अंदर सारे एलिमेंट की केमिकल रिएक्टिविटी सेम होती है। चलो तो आप देखो यहाँ पर इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है इस वाले एलिमेंट की, जो जिसकी आपको दिख रहा है एटॉमिक नंबर 17, ये तो आपका स्वाभाविक से क्लोरीन है, क्लोरीन के पास 17 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। कॉन्फ़िगरेशन होगा शेल्स के अंदर टू कॉमा एट कॉमा सेवन।
ऑक्सीजन की बात करते हैं, इसकी एटॉमिक नंबर होती है 8, इसको डिवाइड करो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को शेल में, तो टू कॉमा सिक्स। अगर बात करें फास्फोरस की एटॉमिक नंबर 15, कॉन्फ़िगरेशन 2,8,5। अगर बात करें कैल्शियम की एटॉमिक नंबर 20, कॉन्फ़िगरेशन 2,8,8,2। अगर बात करें ब्रोमीन की, ब्रोमीन की बात करें इसकी एटॉमिक नंबर 35, कॉन्फ़िगरेशन करो 2,8,18 कितने हो गए, कॉमा सेवन, सही है ना? आ, सही है, 35 सही है बिल्कुल। देखो ये था कॉन्फ़िगरेशन किसका, ये था कॉन्फ़िगरेशन आपका ब्रोमीन का, और ये थी कॉन्फ़िगरेशन कैल्शियम की, ये फास्फोरस की, ऑक्सीजन की। आप चेक करो इसके पास वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है ना, बिल्कुल। तो ब्रोमीन के पास आप चेक करो वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन के पास भी वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब ये दोनों ही ब्रोमीन और क्लोरीन सेवनटीन्थ वाले ग्रुप से आ रहे हैं, है ना। ब्रोमीन और chlorine are coming, coming from seventeenth group, और सेम ग्रुप के अंदर केमिकल रिएक्टिविटी सेम होती है, तो क्लोरीन और फ्लोरीन दोनों की केमिकल रिएक्टिविटी सेम होगी, तो ब्रोमीन को टिक करो और आगे बढ़ते चलो, ठीक है ना। Let's see the next question now. चलो, boron belongs to second period and thirteenth group. तो बोरॉन की बात करें गई पीरियड और, आ, ग्रुप नंबर गिवन है आपको उसके लिए। एल्यूमिनियम की बात करी गई वो थर्ड पीरियड से आ रहा है और थर्टींथ ग्रुप से आ रहा है। आपको बोरॉन की एटॉमिक नंबर गिवन है, हमको निकालनी है एल्यूमिनियम की एटॉमिक नंबर। कैसे निकालोगे जरा चेक करो यहाँ पर, ये लो, आ, पहले यहाँ नोट कर दे डेटा सारे। बोरॉन क्या गिवन है उसकी सेकंड पीरियड, इसका मतलब ये तो कंफर्म है उसके पास दो शेल होंगे, उसके पास दो शेल होंगे ना, number of shell decides the period, दो शेल है उसके पास, तो पीरियड नंबर 2, और उसका, आ, ग्रुप नंबर है 13। ग्रुप नंबर 13 किसकी होगी, उसी की होगी जिसके वैलेंस शेल में 3 इलेक्ट्रॉन होंगे, तभी तो ग्रुप नंबर 13 होगी ना। तो इतना कंफर्म है कि इसकी वैलेंस शेल में 3 इलेक्ट्रॉन है, 1 2 3। आपको पता है सेकंड वाले शेल में 3 इलेक्ट्रॉन मतलब फर्स्ट वाले में 2, ये तो सबके लिए सेम होता है ना, किसी भी एलिमेंट के लिए आप बात करो तो फर्स्ट वाले शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसमें 2 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। चलो आपको क्या निकालना है, एल्यूमिनियम के लिए निकालना है। एल्यूमिनियम की बात करें, इसकी क्या गिवन है, एल्यूमिनियम के लिए गिवन है, um, it belongs to third period, इसका मतलब इसके पास 3 शेल है, ये न्यूक्लियस, ये पहला शेल, ये दूसरा शेल, ये तीसरा शेल, इसके पास 3 शेल है। क्या गिवन है, ये थर्टींथ ग्रुप से आ रहा है, एल्यूमिनियम भी, भी थर्टींथ ग्रुप से आ रहा है, इसका मतलब इसके पास वैलेंस शेल में 3 इलेक्ट्रॉन होंगे, है ना, वैलेंस शेल में 3 इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये थर्टींथ ग्रुप से आ रहा है। तो एक काम करो, यहाँ पर 3 इलेक्ट्रॉन डाल दो, 1 2 3। अब क्या बचे आपके, 2 शेल बचे। तो आपको पता है न्यूक्लियस के बाद जो पहला शेल होता है उसमें आप 2 इलेक्ट्रॉन डाल सकते हो, यहाँ 2 इलेक्ट्रॉन भर दो, और आपको पता है 2 के बाद मैक्सिमम 8 जा पाएगा, 2 के बाद मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन्स डाल पाओगे शेल के अंदर, तो इसमें 8 इलेक्ट्रॉन भर दो, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब एक काम करो, आपको क्या निकालनी है, एटॉमिक नंबर ऑफ एल्यूमिनियम। आपको पता है atomic number is equal to number of electron.
एक न्यू, एक न्यूट्रल एटम के अंदर जितने उसके इलेक्ट्रॉन्स होंगे वही उसकी एटॉमिक नंबर भी होगी। इलेक्ट्रॉन्स कितने आप चेक करो, फर्स्ट वाले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड वाले शेल में आठ इलेक्ट्रॉन और थर्ड वाले शेल में तीन इलेक्ट्रॉन, कितने हो गए? Eight plus two ten, ten plus three thirteen. तो ब्रो एल्यूमिनियम की होगी एटॉमिक नंबर थर्टीन, इसको टिक करो और आगे बढ़ते चलो। Let's see the next question now. या ये हमारा फाइनल क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। Which of the following elements will form an acidic oxide? आपको पता है oxides of metal are basic in nature. अगर बात करें ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल की, they are acidic in nature. तो हमको देखने कि इन चारों में से कौन सा नॉन मेटल है, काम खत्म। अगर नॉन मेटल मिल गया तो वो एसिडिक ऑक्साइड बनाएगा, बिल्कुल। तो देखते हैं नॉन मेटल कैसे पता करोगे। तो पहले ये देखो, फर्स्ट वाले एलिमेंट की एटॉमिक नंबर सेवन गिवन है, कॉन्फ़िगरेशन करो जरा इसकी, कॉन्फ़िगरेशन करो टू कॉमा फाइव। इसकी कितने गिवन है? एटॉमिक नंबर थ्री, कॉन्फ़िगरेशन करो टू कॉमा वन। इसकी एटॉमिक नंबर ट्वेल्व गिवन है, कॉन्फ़िगरेशन करो यहाँ पर टू कॉमा एट कॉमा टू। इसकी गिवन है एटॉमिक नंबर नाइनटीन, कॉन्फ़िगरेशन करो यहाँ पर two comma eight comma eight comma one, है ना। तो आपको चेक करना है कि कौन सा इनमें से नॉन मेटल है। आपको पता है कि मेटल, मेटल में आपके मेटल की प्रॉपर्टी होती है इलेक्ट्रॉन लूज करना। अगर आपको, अगर आपको वैलेंस शेल में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन दिख रहे हो तो वो आपके मेटल है। अगर आपको वैलेंस शेल में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन दिख रहे हो तो आपके मेटल है। अगर आपको वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन दिख रहे हो तो वो आपका मेटलॉइड है। और अगर चार से ज्यादा दिख रहे हो वैलेंस शेल में तो आपके नॉन मेटल है वो। तो आप क्या देख रहे हो यहाँ पे, ये तो आपका नॉन मेटल हो गया, इसके वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन है तो ये हो गया आपका नॉन मेटल। इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है वैलेंस शेल में तो ये है आपका मेटल। इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है वैलेंस शेल में, ये भी मेटल है। और इसके पास वैलेंस शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, ये भी मेटल। इसका मतलब ये, ये और ये, ये और आ, इसके पास कितना है, वन। हाँ, ये तीनों, ये तीनों के तीनों आपके, मतलब ये वाले, ये वाले, ये तीनों के तीनों आपके क्या मेटल्स है। लेकिन आपका जो फर्स्ट वाला दिख रहा है ऑप्शन ए, उसके पास वैलेंस शेल में पांच इलेक्ट्रॉन है तो वो नॉन मेटल है, है ना, बिल्कुल। और आपको पता है कि oxides of non metal are acidic in nature, बिल्कुल। तो ये नॉन मेटल है और ये जो ऑक्साइड बनाएगा वो एसिडिक होगी। और जरा पता करो ये कहां से आ रहा है, एटॉमिक नंबर सेवन है ना, कॉन्फ़िगरेशन टू कॉमा फाइव, तो आपको दिख रहा है इसके पास दो शेल है, इसका मतलब ये आपके सेकंड पीरियड से आ रहा है, क्योंकि number of shell decides the period number, second period से आ रहा है। और एज बिकॉज इसके पास पांच इलेक्ट्रॉन है वैलेंस, वैलेंस शेल में, उसमें टेन ऐड करो तो टेन प्लस फाइव इज फिफ्टीन, तो ये आपका एलिमेंट फिफ्टींथ वाले ग्रुप से आ रहा है और आपके सेकंड पीरियड से आ रहा है, और ये आपका नॉन मेटल भी है। और ये कैसा बनाएगा, एसिडिक ऑक्साइड बनाएगा। इसको टिक करते हैं, चलो खत्म, चलो और तो है नहीं, बिल्कुल इतना ही रखते हैं आज के लिए। जैसे मैंने वादा करा था आपसे कि पचास क्वेश्चंस लेकर आएंगे, ऑल दो फिफ्टी वन हो गए, तो दो पार्ट में कवर करा हमने, बहुत मजा आया करके ना। तो इलेक्ट्रिसिटी खत्म हो गया, magnetic effects of electric current भी खत्म, और अब जाकर हमारा पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स भी खत्म।
और कुछ तो नहीं बचा। अब क्या करेंगे, इसके बाद जो लेक्चर लाएंगे उसमें कार्बन एंड इट्स कंपाउंड उसका बात करेंगे। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड की एक्सप्लेनेशन हो सके दो तीन पार्ट में बने पूरा एक्सप्लेनेशन करने के लिए, उसको करने के बाद फिर उसकी MCQ लेकर आएंगे, ठीक है ना। और उसके बाद और भी सीक्रेट है, अभी नहीं बताएंगे, बाद में बताएंगे और क्या क्या आने वाला है, ठीक है ना। बहुत कुछ लाएंगे भैया अभी आपके लिए, बहुत कुछ, आपको छोड़ेंगे नहीं। Term 2 के लिए पूरा प्रिपेयर करवा देंगे, ये हमारा वादा है, ये हमारा ओथ है, ठीक है ना आपसे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं देन। तो बहुत मजा आया लेक्चर करते, आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. चलो।